हेलो फ्रेंड्स, आप आईएएस में आप सबों का स्वागत है। टारगेट upsc Prelim 2021 के अंतर्गत October महीने का ये हमारा पहला डिस्कशन वीडियो है। चलिए हम आज का अपना डिस्कशन शुरू करते हैं। हमारे डिस्कशन का पहला टॉपिक 10 हफ्ते 10 बजे 10 मिनट अभियान से संबंधित है। इस न्यूज़ से संबंधित जो जानकारी आपको याद रखनी है वो सबसे पहले कि इसे किसके द्वारा शुरू किया गया है। तो फ्रेंड्स, ये दिल्ली सरकार के द्वारा शुरू किया गया है। क्यों किया गया है? दिल्ली में डेंगू के मच्छरों के फैलाव को रोकने के लिए दिल्ली वासियों को हर सप्ताह 1 सितंबर से 15 नवंबर के बीच रविवार के दिन में 10 बजे दिन के समय 10 मिनट के लिए डेंगू के मच्छर को रोकने के लिए साफ सफाई अभियान में जुड़ने के लिए कहा जाएगा। लोगों को कहा जाएगा कि आप उन क्षेत्रों में जाएं, उन क्षेत्रों की पहचान करें जहां डेंगू का मच्छर पनप सकता है, आप उसे साफ सफाई करें ताकि दिल्ली में डेंगू के फैलाव को रोका जा सके। यानी कि ये एक प्रकार का साफ सफाई आह्वान अभियान है। हमारे डिस्कशन का दूसरा टॉपिक हर घर जल योजना से संबंधित है। फ्रेंड्स, आप इस न्यूज़ से संबंधित जो जानकारी याद रखेंगे वो ये कि गोवा देश का पहला ऐसा राज्य बन गया है जिसको हर घर जल राज्य घोषित किया गया है। कहने का ये मतलब है कि गोवा देश का ऐसा राज्य बन गया है जहां हर ग्रामीण परिवार के घर में पानी की उपलब्धता अब नलकूप के माध्यम से उपलब्ध कराई जाएगी। यानी कि लोगों को पानी लेने के लिए टैंक के पास नहीं जाना पड़ेगा, लोगों को पानी लेने के लिए घरों से बाहर दूर जाने की आवश्यकता नहीं होगी। लोगों को उनके घर पर ही नल कनेक्शन के माध्यम से पानी उपलब्ध करा दिया जाएगा। भारत सरकार के अंतर्गत आप जानते हैं हर घर जल योजना शुरू किया गया था और उसी के अंतर्गत गोवा को देश का पहला हर घर जल राज्य घोषित किया गया है। इस राज्य का नाम आपको याद रखना है, स्टेट पीसीएस में पूछा जा सकता है। हमारे डिस्कशन का तीसरा topic Skal international Asia area से संबंधित है। क्या है यह? फ्रेंड्स, ये एक प्रकार का कार्यक्रम है जहां किसी अलग-अलग देश के हिस्से में कार्यक्रम आयोजन किया जाता है और इस कार्यक्रम के अंतर्गत विश्व के बहुत सारे क्षेत्रों को बुलाकर पर्यटन और मैत्रीपूर्ण संबंध को बढ़ावा देने की कोशिश की जाती है। ये एक ऐसा कार्यक्रम है जो, जो वर्ल्ड टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन यानी कि यूनाइटेड नेशन टूरिज्म ऑर्गेनाइजेशन के अंतर्गत जुड़ा हुआ है। हालांकि ये United Nation World Tourism Organisation के द्वारा आयोजित नहीं किया जाता है, लेकिन इस कार्यक्रम को यूएनडब्ल्यूटीओ का समर्थन प्राप्त है। ये विश्व का एकमात्र ऐसा कार्यक्रम है जहां पर पर्यटन के साथ-साथ मैत्रीपूर्ण संबंध को भी बढ़ावा देने की कोशिश की जाती है। यदि इस प्रकार के कार्यक्रम का आयोजन किसी देश में किया जाता है तो इसका मतलब ये है कि उस क्षेत्र में, उस क्षेत्र के रहने वाले लोगों का, उस देश की स्थानीय सरकार का, सभी लोगों का सहयोग होगा, पर्यटन को बढ़ावा मिलेगा और इसी उद्देश्य के साथ इस कार्यक्रम का आयोजन किया जाता है। इस कार्यक्रम से संबंधित जो जानकारी हम डिस्कशन कर रहे हैं वो क्यों कर रहे हैं, तो फ्रेंड्स इसका यानी कि स्काल इंटरनेशनल एशिया एरिया जो कार्यक्रम आयोजन किया जाता है उसका पचासवां संस्करण जो 2021 में आयोजित की जाएगी वो भारत के केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर में होने वाला है। ये इसलिए महत्वपूर्ण है, आप इस जानकारी को भी याद रखेंगे और ये किस लिए है, किस क्षेत्र से जुड़ा हुआ है, इसे भी याद रखेंगे। हम चलते हैं आगे। हमारे डिस्कशन का चौथा टॉपिक भाई तारू सिंह से संबंधित है। आपको इसके बारे में सबसे महत्वपूर्ण जानकारी ये याद रखनी है कि ये किस संप्रदाय या फिर किस धर्म से जुड़े हुए थे। ये सिख धर्म से जुड़े हुए थे। आपने सिख धर्म के बारे में अच्छे से पढ़ा होगा। फ्रेंड्स, ये एक महान शहीद सिख थे जिनका जन्म 1720 में हुआ था। जब भारत में मुसलमानों का आक्रमण होता है, मुसलमान अपने हितों को सुरक्षित करने के लिए, अपने धर्म का प्रचार प्रसार करने के लिए बहुत सारे कार्य करते हैं। इसी के अंतर्गत भारतवासियों को वो अपने संप्रदाय से जोड़ने की भी कोशिश करते हैं और इसी कार्य के अंतर्गत जो सिख लोग थे, जिनके लिए बाल बहुत महत्वपूर्ण होता है, उनको काटने के लिए विवश किया जाता था और ज़बरदस्ती लोगों को मुस्लिम धर्म अपनाने के लिए भी विवश किया जाता था। भाई तारू सिंह जो थे, इन्होंने अपने सिख मूल्यों को रक्षा करने की कोशिश की। इन्होंने अपने बाल को कटवाने से अच्छा अपना सर कटा देने पर राजी हो गए और इस प्रकार से ये एक महान सिख शहीद के रूप में अपने आप को दर्ज करवा लिए। इस साल यानी कि 2020 में इनकी 300वीं जन्म दिवस है। यूपीएससी एक ऐसे क्वेश्चन जरूर पूछती है जो किसी के समझ में ना आए। तो फ्रेंड्स, ये ऐसा ही एक पार्ट हो सकता है, हमारे पहुंच में था इसलिए हम इसे आपके समक्ष लेकर आए हैं, आप इसे ध्यान रखेंगे।
हमारे डिस्कशन का चौथा, पांचवा टॉपिक जो है वो ब्लू फ्लैग समुद्र तट से संबंधित है। आप हमारे इस डिस्कशन को जीएस पेपर थ्री के संरक्षण, पर्यावरण, प्रदूषण, क्षरण, पर्यावरण प्रभाव और आकलन से जोड़कर देख सकते हैं। फ्रेंड्स, हाल फिलहाल में ये न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि भारत के आठ समुद्र तटों तटों को the foundation for environmental education यानी कि एफ ई ई का ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट मिल चुका है। यानी कि अब भारत में कुल नौ ऐसे स्थल हैं जिसको ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट मिला हुआ है। इसी के अंतर्गत कर्नाटक के दो महत्वपूर्ण क्षेत्र, उत्तर कर्नाटक के होन्नावर के निकट कासरकोड समुद्री तट इसे मिला हुआ है और उडुपी के निकट पदुबिद्री तट है जिसे कर्नाटक में ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट मिल चुका है। तो आप इसे ध्यान रखें। क्या होता है ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट? फ्रेंड्स, ये एक प्रकार का प्रमाण पत्र है जो किसी विशेष क्षेत्र को, यानी कि जो तटवर्ती समुद्री क्षेत्र है, उसे दिया जाता है। यदि किसी समुद्री तटवर्ती क्षेत्र में कुछ ऐसी सुविधाएँ जैसे स्वच्छ जल की सुविधा, सुरक्षा से संबंधित सुविधाएँ, स्वच्छ वातावरण, अपशिष्टों को निपटने के लिए अच्छी सुविधा हो, विकलांगों के लिए वातावरण अनुकूलित हो, प्राथमिक चिकित्सा के मानदंड हो जो पूरे किए जाते हों, उनके लिए जो भी चिकित्सा के उपकरण हो वो तत्काल उपलब्ध हो, जो पालतू जानवर हो वो अनावश्यक रूप से उस क्षेत्र में न घूम रहे हों, ऐसे ही तैंतीस मानदंडों को पूरा करने पर किसी भी तटवर्ती क्षेत्र को ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट दिया जाता है। क्या होता है फ़ायदा यदि किसी क्षेत्र को ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट दिया जाता है? यदि ये सर्टिफिकेट दिया जाता है तो उस क्षेत्र में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए मुख्य रूप से कार्य किया जाता है। कैसे? मान के चलिए कि यदि भारत के किसी एक क्षेत्र को इस सर्टिफिकेट को नवाजा गया है, जब कभी भी विदेश का कोई नागरिक भारत के किसी तटवर्ती क्षेत्र को विजिट करना चाहेगा तो वो जाकर देखेगा कि क्या उस तटवर्ती क्षेत्र को ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट मिला है या फिर नहीं मिला है। वो इस बात को नहीं देखेगा कि वहाँ पर कौन से कौन से सुविधाएँ हैं, वो बस इसी चीज़ को देखेगा कि क्या उसे ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट मिला है या फिर नहीं मिला है। यदि मिला है तो वहाँ पर जिस भी आवश्यक चीज़ों की ज़रूरत है वो वहाँ पर उपलब्ध होंगी।
ये किसके द्वारा दिया जाता है? फ्रेंड्स, ये एक डेनमार्क की गैर सरकारी गैर लाभकारी फाउंडेशन फॉर इन्वायरमेंटल एजुकेशन के द्वारा इसे शुरू किया गया था और इसी प्रमाण को डेनमार्क के इस एनजीओ के द्वारा ही इस प्रमाण पत्र को दिया जाता है। इसकी शुरुआत 1985 में की गई थी, जब फ्रांस के एक तटवर्ती क्षेत्र को ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट दिया गया था। उन्नीस सौ सतासी में इसे पूरे के पूरे यूरोप में लागू कर दिया गया। 2001 में यूरोप के बाहर दक्षिण अफ्रीका ऐसा पहला देश बना जिसे इस प्रकार का प्रमाण पत्र दिया गया था। इससे जुड़ी हुई दूसरी महत्वपूर्ण जानकारी जिसे आपको याद रखना है वो ये कि सबसे पहले भारत के कोणार्क तट जो कि ओडिशा में है, जिसे हम चंद्रभागा बीच के नाम से जानते हैं, उसे ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट दिया गया था। इसी प्रकार का सबसे ज़्यादा जो तटवर्ती क्षेत्र दिया गया है उसमें स्पेन है, जिसमें कुल पाँच सौ छियासठ ऐसे तटवर्ती स्थल हैं जिनको ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट मिला हुआ है। दूसरे और तीसरे स्थान पर ग्रीस और फ्रांस हैं, तो इसे भी आप याद रखेंगे। अंतिम जानकारी ब्लू फ्लैग से संबंधित, क्या ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट केवल तटवर्ती क्षेत्रों को दिए जाएँगे या फिर बाकी किसी क्षेत्र को भी दिया जा सकता है? जी नहीं, यदि कोई मरीना क्षेत्र है, यानी कि कोई ऐसा क्षेत्र जहां पर नौका विहार पर्यटन हो रहा हो, तो उसे भी ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट दिया जा सकता है, तो इसे भी आप याद रखेंगे। आप कह सकते हैं कि ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट जो है वो एक प्रकार का ट्रेडमार्क है, यानी कि लोगों को इस बात को बताने का प्रमाण है कि वहाँ पर आपके ज़रूरत की सारी सुविधाएँ उपलब्ध है, आप वहाँ पर सुरक्षित जाकर सुरक्षित वापस आ सकते हैं। मुख्य रूप से ये पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए किया गया एक प्रमाण पत्र है। चलते हैं आगे। हमारे डिस्कशन का छठा टॉपिक दिल्ली इलेक्ट्रिक वाहन नीति से संबंधित है। आप हमारे इस डिस्कशन को जीएस पेपर टू के अंतर्गत, जीएस पेपर थ्री के अंतर्गत ऊर्जा, बंदरगाह, सड़क, विमानपत्तन और रेलवे से जोड़कर देख सकते हैं। यदि हम बात करें दिल्ली इलेक्ट्रिक वाहन नीति से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण विशेषताओं का, तो जिस बात को आपको याद रखना है वो सबसे पहले यही है कि इस नीति के अंतर्गत 2024 तक दिल्ली यानी कि राजधानी क्षेत्र के अंतर्गत जो इलेक्ट्रिक वाहनों का प्रतिशत है वो 25% होनी चाहिए।
वर्तमान में कितनी प्रतिशत है? आधा प्रतिशत से भी कम, यानी कि 0.29% वर्तमान में इलेक्ट्रिक वाहन है दिल्ली में। इसे 2024 तक 25% करना है। इसी के अंतर्गत कोशिश की जाएगी कि 2024 तक पूरे शहर में लगभग 5 लाख ऐसे इलेक्ट्रिक वाहन हों जो पंजीकृत हों, तो इसे आपको ध्यान में रखना है। इस नीति के अंतर्गत ये किया जाएगा कि यदि कोई व्यक्ति दो पहिया वाहन खरीदता है, ऑटो खरीदता है, ई रिक्शा खरीदता है या फिर छोटा मालवाहक वाहन खरीदता है तो उसे तीस हजार तक सब्सिडी उपलब्ध कराई जाएगी। यदि कोई व्यक्ति कार खरीदता है तो उसे डेढ़ लाख तक की सब्सिडी उपलब्ध कराई जा सकती है, तो इसे आप ध्यान रखें। अगली जानकारी इस नीति से संबंधित वो, वो ये कि यदि कोई व्यक्ति इलेक्ट्रिक कॉमर्शियल वो गाड़ियों को खरीदता है, व्हीकल्स खरीदता है, तो उसे कम ब्याज पर ऋण उपलब्ध कराने की कोशिश की जाएगी। इस नीति को लागू करने के लिए दिल्ली सरकार के द्वारा एक अलग से ईवी सेल की स्थापना की जाएगी, जिसका मुख्य जोर यही होगा कि लोगों को प्रोत्साहन दिया जाए और इस नीति को सफलतापूर्वक लागू कराया जाए। सरकार इसी के अंतर्गत राज्य इलेक्ट्रिक वाहन बोर्ड का भी गठन करेगी, तो इसे भी आप ध्यान रखें। हर साल 200 इलेक्ट्रिक चार्जिंग स्टेशन बनाए जाएंगे ताकि लोगों को प्रति 3 किलोमीटर के दायरे में कम से कम एक ऐसा इलेक्ट्रिक चार्जिंग स्टेशन उपलब्ध हो, ताकि बीच में यदि किसी व्यक्ति के गाड़ी का चार्ज खत्म हो जाए तो वो आसानी से जाकर उस क्षेत्र में अपनी गाड़ी को चार्ज कर पाए। तो आप इसे ध्यान रखें। ये कुछ महत्वपूर्ण विशेषताएं हैं, यदि प्रश्न पूछा जाएगा तो इसी से संबंधित हो सकता है। हमारे डिस्कशन का सातवां टॉपिक फेलुदा परीक्षण से संबंधित है। क्या है फेलुदा परीक्षण? फ्रेंड्स, ये एक प्रकार का पेपर स्ट्रिप टेस्ट है। आपने बहुत बार यदि देखा होगा तो मलेरिया का टेस्ट करने के लिए एक कीट का उपयोग किया जाता है। इसी प्रकार के पेपर स्ट्रिप टेस्ट पेपर का उपयोग करते हुए कोविड नाइन्टीन किसी व्यक्ति को संक्रमण है या फिर नहीं है, इसका पता लगाने का कोशिश किया जाएगा। हमने अपने पिछले डिस्कशन में भी इसके बारे में डिस्कशन किया हुआ है। अभी न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि drug controller general of India यानी कि डीसीजीआई, भारतीय औषधि महानियंत्रक के द्वारा इसे वाणिज्यिक रूप से बेचने की अनुमति दे दी गई है। ये बहुत सस्ता है। इसके माध्यम से 30 मिनट के अंदर अंदर पता लगाया जा सकता है कि कोई व्यक्ति कोविड नाइन्टीन से संक्रमित है या फिर नहीं है। जो जानकारी आपको याद रखनी है वो ये कि इसका ओरिजिनल नाम क्या है। हो सकता है कि किसी स्टेट पीसीएस में या फिर कोई छोटे एग्जाम में ये पूछे जाएं।
एफ एन कैस नाइन, ध्यान रखेंगे, F N Cas nine editor linked uniform detection S I, यानी कि इसका फुल फॉर्म, यानी कि जो फेलुदा है उसका फुल फॉर्म आप इसे याद रखेंगे। इसे किसके द्वारा निर्मित किया गया है? सी एस आई आर और टाटा समूह, इन दोनों के द्वारा मिलकर इस कीट का निर्माण किया गया है। ये काफ़ी सस्ता है, तो आप इसे ध्यान रखेंगे। एक अन्य जानकारी जो इसी से जुड़ी हुई है फ्रेंड्स, अभी आप जानते हैं कि कोविड नाइन्टीन का पता लगाने के लिए R T P C R परीक्षण किया जाता है और इसके लिए जो रिपोर्ट है आने में घंटों लग जाते हैं, लेकिन इस परीक्षण के माध्यम से आधे घंटे के अंदर अंदर रिपोर्ट आ सकता है, तो आप इसे ध्यान रखें। इसका नाम टाटा क्रिस्पर भी रखा गया है, तो इसे भी आपको ध्यान रखना है। विशेष रूप से ये कैस नाइन प्रोटीन का प्रयोग करके विश्व का पहला नैदानिक परीक्षण तकनीक है और इस तकनीक के माध्यम से जो प्रोटीन होता है Covid nineteen, SARS COVID nineteen CoV two का, उसकी अनुवांशिक पदार्थ का पता लगाता है कि किसी व्यक्ति के ब्लड में, किसी व्यक्ति के सैंपल में जो सार्स कोव टू है वो प्रेजेंट है या फिर नहीं है, इसे पता लगाने की कोशिश करता है। तो आप इसे ध्यान रखें। हमारे डिस्कशन का अगला टॉपिक सूचना का अधिकार अधिनियम से संबंधित है। आप हमारे इस डिस्कशन को जीएस पेपर टू के दिए गए महत्वपूर्ण भाग शासन व्यवस्था, पारदर्शिता, जवाबदेही के महत्वपूर्ण पक्ष, ई गवर्नेंस, अनुप्रयोग, मॉडल, सफलताएँ, सीमाएँ, संभावनाएँ, <clears throat> नागरिक चार्टर, पारदर्शिता एवं जवाबदेही इत्यादि से जोड़कर देख सकते हैं। फ्रेंड्स, सूचना के अधिकार अधिनियम को 2005 में भारत सरकार के द्वारा लाया गया था। इससे पहले लोगों को सूचनाएँ उपलब्ध कराने के लिए फ्रीडम ऑफ इंफॉर्मेशन एक्ट 2002 था। इस अधिनियम के आने के बाद 2002 का अधिनियम निरस्त हो गया। इससे जुड़ी हुई जो महत्वपूर्ण जानकारी आपको याद रखनी है वो ये कि भारतीय संविधान के अंतर्गत जो मूल अधिकार है उसमें अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता को सशक्त करने के लिए जो अनुच्छेद 19 वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार दिया गया है उसे ही सुदृढ़ करने के लिए सूचना का अधिकार अधिनियम लाया गया था। इसके कुछ महत्वपूर्ण प्रावधान हैं जिसे आपको याद रखना है। सबसे पहले जो धारा चार है उसमें कहा गया है कि जितने भी भारत के सार्वजनिक प्राधिकरण हैं, इकाइयाँ हैं, वो खुद से महत्वपूर्ण जानकारियों को लोगों तक उपलब्ध कराने की कोशिश करेंगे। धारा आठ एक के अंतर्गत आरटीआई अधिनियम के तहत सूचना प्रदान करने से संबंधित छूट का उल्लेख किया गया है। धारा आठ दो के अंतर्गत इस बात का प्रावधान किया गया है कि यदि कोई जानकारी ऐसी हो जो लोगों तक पहुंचना चाहिए, इससे लोगों के हित जुड़े हुए हैं, तो उस कंडीशन में सरकारी गोपनीयता अधिनियम 2023, जिसके अंतर्गत सरकार के बहुत सारी चीज़ों को गोपनीय रखने का प्रावधान किया गया है, उसे भी छूट दिया गया है, यानी कि गोपनीय रखने की आवश्यकता नहीं है। यदि वो सार्वजनिक हित के साथ जुड़ा हुआ है तो उसे प्रकाशित किया जा सकता है। तो आप इसे भी ध्यान रखेंगे। इसी अधिनियम के अंतर्गत केंद्र सरकार और राज्य सरकार के अंतर्गत सूचना आयुक्त के नियुक्ति किए जाने के प्रावधान किए गए हैं। जितने भी सार्वजनिक प्राधिकरण हैं उन सारे प्राधिकरणों में एक-एक सूचना आयुक्त होंगे। उन्हीं सूचना आयुक्तों के अंतर्गत हर प्राधिकरण के कुछ लोगों को, कुछ जनसेवकों को, अधिकारियों को आरटीआई के अंतर्गत मांगे गए जानकारियों को लोगों तक उपलब्ध कराने के लिए एक अलग से विभाग बनाने का भी प्रावधान किया गया है। इसे भी आपको ध्यान रखना है। जो महत्वपूर्ण जानकारी वो ये कि यदि कोई व्यक्ति आरटीआई के माध्यम से आवेदन करता है, महत्वपूर्ण जानकारियों को मांगता है, तो आवेदन किए जाने के 30 दिन के अंदर अंदर उस जानकारी को उपलब्ध कराया जाना आवश्यक है। यदि कोई जानकारी लोगों के जीवन या फिर स्वतंत्रता से संबंधित है तो 48 घंटे के अंदर अंदर उपलब्ध कराया जाएगा। यदि कुछ कारणों से 30 दिनों के अंदर उपलब्ध नहीं कराया जा सकता या फिर 48 घंटे के अंदर उपलब्ध नहीं कराया जा सकता तो 5 दिन का अतिरिक्त समय दिया जा सकता है। लेकिन 35 डे मैक्सिमम के बाद जानकारी को उपलब्ध कराना आवश्यक है। इससे जुड़ी हुई जो महत्वपूर्ण जानकारी वो ये कि क्या निजी निकाय जो हैं वहाँ आरटीआई अधिनियम लागू होता है, नहीं होता है। तो फ्रेंड्स, जब इस अधिनियम को 2005 में लाया गया था उस समय आरटीआई के अंतर्गत निजी निकाय शामिल नहीं थे, लेकिन सरबजीत रॉय बनाम दिल्ली इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमीशन के अंतर्गत एक केस फाइल किया जाता है और इस केस के बाद, सुनवाई के बाद इस बात को फैसला किया गया कि निजी निकाय भी अब आरटीआई के दायरे में आते हैं। क्या राजनीतिक दल आते हैं? जी नहीं, नहीं आते हैं। इसके बारे में आप सिर्फ यही याद रखेंगे कि जो राजनीतिक दल हैं वो एक सार्वजनिक प्राधिकरण तो हैं, लेकिन ये आरटीआई के दायरे में नहीं आते हैं। न्यायाधीश आते हैं? नहीं आते हैं, नहीं आते थे, लेकिन ते-, 13 नवंबर 2019 में दिए गए फैसले के अनुसार अब आते हैं, तो इसे भी आपको ध्यान रखना है। न्यूज़ में क्यों था? क्योंकि फ्रेंड्स 2005 में लागू हुआ, <coughs> सॉरी 2005 में लागू हुआ, 2020 चल रहा है, 15 साल पूरे हो गए। तो इसी से संबंधित लेखा जोखा न्यूज़पेपर में आया, इसी से संबंधित आंकड़े जारी किए गए, तो उसी से जु-, जुड़ी हुई न्यूज़ के वजह से हम आपके साथ ये डिस्कशन कर रहे हैं। इसके यदि हम कुछ महत्वपूर्ण जानकारियों को देखें तो वर्तमान में लगभग 2 लाख से ज़्यादा ऐसे मामले हैं जो लंबित हैं, यानी कि इन पर जानकारियों को साझा नहीं किया गया है। ये केंद्र स्तर पर और राज्य स्तर पर दोनों ही स्तर पर उपलब्ध हैं। सबसे ज़्यादा जो मामला है वो महाराष्ट्र में है, उसका और दूसरे नंबर पर उत्तर प्रदेश में है, तो इसे भी आपको ध्यान में रखना है। चलते हैं आगे। हमारे डिस्कशन का अगला टॉपिक जो है वो आईआर से संबंधित है, चीन के ऋण जाल की कूटनीति से संबंधित है। आप हमारे इस डिस्कशन को जीएस पेपर 2 के अंतर्गत आईआर से जोड़कर देख सकते हैं। फ्रेंड्स, न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि श्रीलंका जो कि चीन के ऋण जाल में फंस चुका है, वो अब इससे बाहर आने के लिए चीन से ही अनुदान की मांग कर रहा था और उस अनुदान को चीन के द्वारा मान लिया गया है, इसीलिए ये न्यूज़ में है। जो महत्वपूर्ण चीज आपको याद रखनी है वो ये कि चीन अपने राजनीतिक और आर्थिक जरूरतों को पूरा करने के लिए जो अल्प विकसित या फिर कम विकसित देश हैं, गरीब देश हैं, उन देशों को ऋण देता है। ऋण क्यों देता है? बुनियादी ढांचा विकसित करने के लिए। ये कोई बिजनेस शुरू करने के लिए नहीं दे रहा है, ये उस देश को बुनियादी ढांचा निर्माण करने के लिए दे रहा है। अब बुनियादी ढांचे का निर्माण यदि किया जाएगा तो वो आय का स्रोत जल्दी उपलब्ध नहीं कराएगा। यदि कोई बिजनेस किया जाता है तो उससे इनकम आने लगेगा, लेकिन यदि बुनियादी ढांचा का निर्माण किया जा रहा है तो उससे पैसे आने में थोड़े समय लगेंगे, लेकिन लोन तो लिया जा चुका है।
सॉरी, लोन लिया जा चुका है, ब्याज बढ़ने लगेगा। जब तक उस बुनियादी ढांचे से पैसा आने लगेगा तब तक उसका ऋण का स्तर इतना बढ़ चुका होगा, ब्याज का स्तर इतना बढ़ चुका होगा कि वो चीन के जाल में फंस जाएगा। अब चीन क्या करेगा कि उस देश को मजबूर करेगा बहुत सारे ऐसे चीज़ों को, बहुत सारी ऐसी सेवाओं को चीन के हित में साझा करने के लिए। वो कह सकता है कि आप अपने कुछ क्षेत्रों में हमें उद्योग लगाने दीजिए, अपने बंदरगाह इत्यादि को हमें संचालित करने दीजिए, हमें यहाँ पर सैन्य अड्डा बनाने दीजिए। ऐसे करके वो सौदे कर रहा है, अपनी राजनीतिक और आर्थिक हितों को सुनिश्चित करने की कोशिश करता है। इसी के अंतर्गत श्रीलंका के हम्बनटोटा बंदरगाह को मजबूर किया गया और निन्यानवे सालों के लिए चीन के नियंत्रण में सौंप दिया गया। जिबूती को भी इसी तरह से मजबूर किया गया और ये सैन्य अड्डा बनकर उभरा कहाँ? लाल सागर के आसपास। तो आप इसे ध्यान रखें, ये समझने के लिए महत्वपूर्ण जानकारी थी, आप इसे समझ जाएंगे। हमारे डिस्कशन का दसवां टॉपिक विश्व बैंक के बिटन और ब्रोकन साउथ एशिया रिपोर्ट से संबंधित है। सबसे पहले आपको यही याद रखना है कि बिटन और ब्रोकन रिपोर्ट किसके द्वारा जारी किया गया है, तो विश्व बैंक के द्वारा। आपको सिर्फ यही बात याद रखनी है, लेकिन कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां जो आपकी समझ को विकसित करेंगी वो ये कि दक्षिण एशिया के जितने भी देश हैं जहां पर कोविड नाइन्टीन की वजह से स्कूलों को बंद कर दिया गया, वहां पर यूएस डॉलर 888 बिलियन का नुकसान हो चुका है। ऐसी संभावनाएं जताई जा रही हैं कि दक्षिण एशिया का जो क्षेत्र है वहां घरे सकल घरेलू उत्पाद में पर्याप्त कमी आएगी। ये एक ऐसा क्षेत्र हो सकता है जहां पर आने वाले समय में सबसे खराब मंदी के दौर का सामना करना पड़े, तो इसे आपको ध्यान में रखना है। हमारे डिस्कशन का अगला टॉपिक, अंतिम टॉपिक स्वामित्व योजना से संबंधित है। क्या है स्वामित्व योजना? इसे 24 अप्रैल को ही शुरू किया गया था, लेकिन इसी के अंतर्गत अभी कुछ गतिविधियां हुई हैं जो करंट की जानकारी बनी, न्यूज़ में आया, तो हम इसे आपके समक्ष लेकर आए हैं। इस कार्यक्रम के अंतर्गत ड्रोन के माध्यम से जो भूमि होती है गांव के क्षेत्र में, उनका मापन किया जाएगा। ड्रोन के माध्यम से आंकड़े इकट्ठा किए जाएंगे और पता लगाया जाएगा कि कौन सी जमीन, कौन सा क्षेत्र किसका है। आंकड़ों को एक जगह इकट्ठा करने के बाद इसे एसएमएस के माध्यम से लोगों को उपलब्ध कराया जाएगा।
तो ये इसी से जुड़ी हुई जानकारी है। हालांकि इस योजना का जो महत्वपूर्ण जानकारी है, जो उसे कुछ उन्हीं जानकारियों को साझा किया जाएगा जो जरूरी हो, बाकी जानकारियों को नहीं। इस कार्यक्रम को लागू किसके द्वारा किया जा रहा है? पंचायती राज और ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा। ये एक केंद्रीय क्षेत्रीय योजना है, आप याद रखेंगे, यानी कि इस कार्यक्रम को पूर्ण रूप से केंद्र सरकार के द्वारा लागू किया जा रहा है। बहुत बार आपने सुना होगा कि जो गांव की ज़मीनें होती हैं वहां पर लड़ाई हो जाती है ज़मीन के टुकड़ों के लिए। उसी प्रकार के बहुत सारे विवाद होते हैं, एक ही ज़मीन को बार-बार बेचा जाता है। इन्हीं सब चीज़ों को टैकल करने के लिए स्वामित्व योजना लाया गया है। जो जानकारी उपलब्ध कराई जाएगी, जो कार्ड लोगों को दिया जाएगा, उसे संपत्ति कार्ड कहा गया है। यह संपत्ति कार्ड जारी किसके द्वारा किया जाएगा? तो आप याद रखेंगे, भूमि राजस्व अभिलेख विभाग के द्वारा। इसे आपको याद रखना है कि इस कार्ड को जारी किया जाएगा किसके द्वारा। इस कार्ड में जो भी महत्वपूर्ण जानकारी होगी कि कितना जमीन है, इस जमीन का अवस्थिति क्या है, इस जमीन को किसके नाम पर रजिस्टर किया गया है, इसे यदि बेचा गया तो इससे पहले कौन इसका मालिक था, अब इसका कौन मालिक है, इस तरह की जो भी जानकारी होगी इस कार्ड के अंतर्गत उपलब्ध कराया जाएगा। तो आप इसे याद रखें। अभी हाल फिलहाल में जो न्यूज़ में आया वो इसलिए क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा एक लाख ऐसे लोगों को मोबाइल फ़ोन में एसएमएस के माध्यम से इसी से जुड़ी हुई जानकारियों को साझा किया गया। वो उसे डाउनलोड करेंगे और ये एक ऐसा ऑथेंटिक डाटा होगा जिसका उपयोग करके यदि कोई व्यक्ति ऋण लेना चाहता है तो वो ले सकता है, यानी कि इसका उपयोग कोलेटरल के रूप में भी किया जा सकता है। तो फ्रेंड्स, ये हमारा आज का डिस्कशन था। हम अपने आज के डिस्कशन को यहीं रोकते हैं। आप हमारे साथ बने रहिए। Thank you, thank you very much.